योगी सरकार का अपरादियों और माफियाओं के खिलाब कारवाई करने का सलसला जारी है कानपुर के बिक्रु कांड के बाद से ही अपरादियों की धरपकड तेज हो गई है गुर्वार को गैंक्स्टर और पूर्वांजल की मौ सदर विधानसवा सीट से विधायक मुखतार अंसारी की अवयत समपत्ति पर बुल्डोजर चला है बतादे कि लखनव विकास प्राधिकरन ने डाली गंच इलाके में बने मुखतार के अवयत कबजे वाली इमारत को जमी दोस कर दिया है रिपोर्ट्स के मुताबिक इस दौरान मुखतार के बेटे अबबास और उमर अंसारी से जड़ब भी हुई दरसल मुखतार अंसारी के बेटों ने एक समपत्ती पर कबजा करते हुए इस पर दो मंजिला इमारत कर निर्मार कर लिया था LDA को सूचना मिलने के बाद 11 अगस्त को इसे गिराने का आदेश जारी कर दिया गया गुरुवार को जब LDA और प्रिशासन की टीम यहां पहुँची तो उनके साथ बड़ी संख्या में पुलिस बल मौजूद था और एक दर्जन से अधिक JCB मशीन लगी हुई थी लखनो प्रिशासन ने इस बारे में बयान जारी करते हुए कहा है डाली बाक कॉलोनी के पाद गैंग्स्टर मुखतार अंसारी की अवैद रूप से स्वामित वाली संपत्ति को धस्त कर दिया गया है उससे तोड़ फोड के हर्चों की वसूली की जाएगी और FIR दर्ज की जाएगी जिन अधिकारियों के अधिन ये अवैद निर्माण हुआ उनकी जिम्मेदारी तै की जाएगी और उन पर भी कारवाई की जाएगी इससे पहले भी यूपी पुलिस ने मुखतार अंसारी पर शिकंजा कस्ते हुए पिछले महीने की शुरुआत में ही उसकी करीब 50 करोड रुपे से अधिक की संपत्ति को जब्त कर लिया था मुखतार अंसारी इस समय पंजाब की जिल में बंद है और हाल ही में उसने कहा था कि वो यूपी नहीं आना चाहता है मुखतार अंसारी के भाई अफजाल अंसारी ने लोगसभा चुनाओ के दौरान गाजीपुर लोगसभा सीट से बीजेपी के कदावर नेता और पूर्व रेल राजिमंत्री मनोच सिन्धा को शिकस्त दी थी हमारी न्यूज आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे हमारी सारी अपडेट्स आपको मिलती रहें